नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में आप सभी को स्वागत है। फ्रेंड, आज आप लोगों के साथ 35 फीट बाई 25 फीट एक प्लॉट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि मेरे हिसाब से आप लोगों को पसंद आने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि फ्रेंड्स, इसका जो पीडीएफ फाइल है वो मेरा Website में आपको मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। पहले आप वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे मैं डिस्क्राइब भी कर दूंगा कि क्या-क्या यहाँ पे मिल रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो मेन एंट्रेंस है, यहाँ पे एक पोर्च मिल रहा है जहाँ पे एक फोर व्हीलर आराम से पार्क कर सकते हैं। यहाँ पे जो पोर्च है उसका साइज़ है 11 फीट बाई 12 फीट का। यहाँ पे एक कार आराम से पार्क कर सकते हैं। उसके बाद आपको एंट्रेंस जो है ये 4 फीट का एंट्रेंस दिया हुआ है। यहाँ पे आपका प्लिंथ लेवल जो है ये थोड़ा अप रहेगा 18 इंचेस, जो कि मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ आपको। ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल थोड़ा अप करना चाहिए, क्योंकि जो मेन रोड होगा वो रोड से आपका घर कभी नीचे नहीं होना चाहिए, क्योंकि पानी घुस जाएगा उसके बाद। ओके फ्रेंड्स, then यहाँ पे जो पोर्च के बाद हम लोग आ जाता है ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया में। ये बहुत अच्छा साइज़ का है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, आप देख पाएंगे। ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया जो साइज़ है nine feet by sorry nine feet two inches by fifteen feet ten inches. Okay, यहाँ पे देखिए एक सोफ़ा प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद यहाँ पे इस wall पे देखिए एक टीवी प्रोवाइड किया गया है। Then यहाँ पे आपका टेबल प्रोवाइड किया गया है। ओके, ये पूरा जो पोर्शन है मैं दिखा देता हूँ। नाइन फीट टू इंची जो है यहाँ से यहाँ तक एंड यहाँ से यहाँ तक टोटल आ गया हम लोगों का 15 feet ten inches. Okay friends, then हम लोग ये बेडरूम में आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोग एक टीवी प्रोवाइड किया गया है, एक बेड जो बेड होता है बेड प्रोवाइड किया गया है, then एक टेबल, टेबल लैम्प प्रोवाइड किया गया है, ड्रेसिंग, स्टोर सेल्फ, सारा कुछ एक बेडरूम में जो जो रहना चाहिए सारा कुछ प्रोवाइड किया गया है। इसका जो साइज़ है मैं आप लोगों को आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। 12 feet 8 inches by 11 feet 2 inches. Okay, ये हो गया 12 फीट 8 इंचेस एंड इधर हो गया 11 फीट 2 इंचेस। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद देख लीजिए कॉमन टॉयलेट प्रोवाइड किया गया है। टॉयलेट में सारा कुछ प्रोवाइड कर सकते हैं आप। ओके, टॉयलेट का साइज़ है 12 फीट 8 इंचेस बाई 4 फीट। ओके फ्रेंड्स, आप समझ सकते हैं ये चीज़ ज़्यादा बड़ा है तो ये हो गया 12 फीट 8 इंचेस एंड ये 4 फीट। ओके, यहाँ पे वेंटिलेशन प्रोवाइड किया गया है 18 फीट बाई 2 फीट का। देन यहाँ पे सारा कुछ जो डोर विंडो प्रोवाइड किया गया ये 5 फीट का है, ये भी 5 फीट का है, ये हो गया 4 फीट का, ये भी 4 फीट का। ओके, देन हम लोग यहाँ से निकल के मिल जाता है हम लोग का स्टेयर, जो आप होगा यहाँ से स्टेयर अप होके इधर आप होके फर्स्ट फ्लोर में आ जाएंगे। उससे पहले मैं यहाँ पे किचन में आता हूँ। किचन में क्या-क्या प्रोवाइड किया गया, देखिए यहाँ पे एक फ्रिज प्रोवाइड किया गया है। देन यहाँ पे टोटल एक स्टोर सेल्फ वगैरह दे के बर्नर, उसके बाद सिंक प्रोवाइड किया गया है। टोटल एक कंप्लीट, कंप्लीट किचन बनाया है। ओके, यहाँ पे इसका साइज है 12 feet 8 inches by 7 feet 2 inches. Okay friends, यहाँ पे जो विंडो प्रोवाइड किया गया है, ये जो विंडो है 4 फीट का है। यहाँ पे जो विंडो था है यहाँ पे आप नहीं भी दे सकते, दे भी सकते हैं, ये 4 फीट का है, आपकी मर्जी के ऊपर। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई भी जगह एक कॉमन टॉयलेट चाहिए, कॉमन टॉयलेट तो जरूरी है हम लोगों को। तो कॉमन टॉयलेट जो है स्टीयर के नीचे से जाके हम लोगों को यहाँ पे एक टॉयलेट मिल जा रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे सब कुछ आप दे सकते हैं। ओके, टॉयलेट का जो साइज़ आपको मिलेगा 9 फीट बाई 3 फीट, साइज़ बहुत अच्छा है। ये टॉयलेट का कॉमन साइज़ है, आप यहाँ पे आराम से यूज़ कर सकते हैं टॉयलेट को। ओके फ्रेंड्स, इसके नीचे आप वेंटिलेशन वगैरह भी दे सकते हैं टॉयलेट के लिए। ओके, देन इसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे एक बेडरूम में। ओके, ये जो बेडरूम है यहाँ पे मैं सोचा था ऑफिस रूम बनाएंगे, लेकिन वन बेडरूम हो जाएगा, फिर आपको फर्स्ट फ्लोर भी बनाना पड़ेगा। तो मैं क्या किया, ये जो आप ग्राउंड फ्लोर भी बनाएंगे तो भी आप अच्छे से पूरा यूज़ कर पाएंगे, आप अगर टू बी एच के चाहिए। ओके, यहाँ पे देखिए सारा कुछ प्रोवाइड किया गया, वन चीज़ एक्स्ट्रा जो प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे एक ऑफिस के लिए आपका एक काम करने के लिए एक कंप्यूटर टेबल प्रोवाइड किया गया है। ओके, जो बेडरूम है 10 feet 8 inches by 11 feet 4 inches, जगह बहुत अच्छा है, बेडरूम का साइज़ भी ठीक ठाक है, आप यहाँ पे सारा कुछ प्रोवाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो है ये 4 फीट का है, ये 5 फीट का है विंडो। ये जो डोर आपको दिख रहा है सारा डोर, ये टॉयलेट का डोर है 30 इंची यानी कि 2.5 फीट का, बाद बाकी सारा डोर आपको 3 फीट का मिलेगा फ्रेंड्स। ओके, इसका जो ग्राउंड फ्लोर तो मैं आपको समझा दिया, फर्स्ट फ्लोर भी चाहिए। फर्स्ट फ्लोर अगर आप समझ, समझेंगे तो कमेंट कीजिए, मैं फर्स्ट फ्लोर भी लाऊंगा आप लोगों के लिए। फिलहाल मैं ग्राउंड फ्लोर आपके साथ डिस्कस किया, कैसा लगा आप मुझे बताइए। उसके पहले उससे बा-, आ, मैं क्या बताना चाह रहा था अभी, ये कॉलम प्रोवाइड किया गया, देखिए यहाँ पे कलम का पोर्शन भी तो ज़रूरी है ना हम लोगों को, कलम प्रोवाइड किया गया, देख, देखिए कलर में दिया हुआ है, टोटल कलम प्रोवाइड किया गया है। ये जो आउटर wall है 10 इंची का है, इनर wall जो है 6 इंची का है। ओके फ्रेंड्स, आप समझ पा रहे होंगे। ये जो है मैं पूरा ओपन रखा हूँ। ओके फ्रेंड्स, इसका मैं फ्रंट एलिवेशन, सेक्शन एलिवेशन भी डालूंगा, आप टेंशन मत कीजिए। आप लोग, आप लोग मुझे कमेंट करते हैं कि सर फ्रंट एलिवेशन भी डालिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं उसी के हिसाब से, अ, आज नहीं तो कल एक फ्रंट एलिवेशन डालूंगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके फ्रेंड्स, अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं Facebook, Instagram, Telegram पर तो नीचे जाइए, लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके पेज को लाइक कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you very much.